Credit card आ गया मेरा Bank of Baroda का। चलिए इसका अनबॉक्सिंग करेंगे, इसका कैसे इंस्टॉल करें, एक्टिवेशन करें, चलिए इस वीडियो में हम जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं। Bank of Baroda RuPay credit card is on UPI. PhonePe, Google Pay में ये यूज़ कर सकते हैं ये कार्ड। इसको साइड में रखते हैं। Scan me and download application. Friends, एक पैकेट मिला हुआ है। ये है credit card friends, important attention यहाँ पे लिखा है फ्रेंड्स। देखिए, आपका कार्ड अगर 30 दिन के अंदर आप एक्टिवेट नहीं करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। Easy JCB Bank of Baroda का credit card. और यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन है। टर्म एंड कंडीशन मेन चीज़ होता है, क्योंकि आप कार्ड लेने के बाद कौन सा कितना पैसा चार्ज कटेगा आपको मालूम नहीं रहता है, वही मेन चीज़ है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखा है easy card time five hundred rupees charge कटेगा। उसके बाद annual fee, annual fee, annual फिर से 500 चार्ज कटेगा। इंटरेस्ट फी पीरियड 20 से 50 दिन के अंदर आप पेमेंट करेंगे तो आपका कोई भी चार्ज नहीं लगेगा, ठीक है। उसके बाद अगर करेंगे तो आपका चार्ज लगेगा। Late payment fee, late payment fee आपका अगर 100 रुपया बाकी है कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। 100 रुपया से 500 रुपया तक है तो 100 रुपया चार्ज लगेगा। 500 से 1000 तक है 400 रुपया चार्ज कटेगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे स्लैब दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। फ्रेंड्स, ये इसलिए credit card ज़्यादातर आदमी यूज़ नहीं करता है क्योंकि वो लोग जानता नहीं है कैसे हम पेमेंट करें या किस दिन कितना दिन के बाद हम पेमेंट कर सकते हैं। कस्टमर credit card लेना चाहता है तो पहले आप अपना टर्म एंड कंडीशन चेक कर ले, उसके बाद ही आप कार्ड यूज़ कर सकते। Credit card एक्चुअली एक लोन होता है जो आपको बिना गारंटी के साथ आपको लोन दे देता है। फ्रेंड्स, और एक चीज़ दिखाता है हम, और एक चीज़ ये तो हो गया। फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए स्मार्ट ईएमआई ऑप्शन, आप 2500 तक ईएमआई मैक्सिमम एक महीने में कर सकते हैं और 6 से 36 महीने तक आप यह से आपको ईएमआई के थ्रू आप मिलेगा। और मेरा कार्ड लिमिट देखिए, cash withdrawal limit 6000 per day और क्रेडिट लिमिट 20,000। उसके बाद हम ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांजेक्शन करेंगे और भी बढ़ेगा। तो फ्यूल चार्ज आपको 1% रिवॉर्ड मिलेगा। आइए अभी एप्लीकेशन डाउनलोड करके देखते हैं। पहले आपको प्ले स्टोर में जाना होगा, BOB कार्ड, आपको यहाँ पे कार्ड का एप्लीकेशन चला आएगा, credit card का। आप यहाँ पे सिंपली इंस्टॉल में क्लिक करेंगे। पंद्रह एम बी का एप्लीकेशन है। फ्रेंड्स, हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड हो गया, अभी इंस्टॉल हो रहा है। फ्रेंड्स, आप अगर मेरे यूट्यूब चैनल में नए आए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि बैंकिंग रिलेटेड हर वीडियो आपको मिलता रहेगा। फ्रेंड्स, हम यहाँ पे ओपन कर लेंगे, थोड़ा वेट करेंगे। यहाँ पे यहाँ पे स्किप भी कर सकते हैं, स्किप करेंगे, सिंग आप पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपको भरना होगा, जो नंबर बैंक में दिया हुआ है। इंटर करने के बाद आपका इस नंबर में एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी आ गया तो वेरीफाई यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है आपका जो कार्ड का लास्ट फोर डिजिट नंबर है, आपको यहाँ पे भरना होगा। और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, आपका डेट ऑफ बर्थ जो है आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पे मांग रहा है इंटर एम पिन और री एम पिन, तो आपको यहाँ पे जो पासवर्ड डालना होगा आपसे ये ऐसे ही खोलेंगे, नहीं तो नहीं खोलेंगे। उसके बाद I agree में क्लिक करेंगे। यहाँ पे इंटर योर एम पिन मांग रहा है, आपने जो पहले टाइम दिया था वो आपको यहाँ पे डालना है। वेट करेंगे, स्किप, स्किप कर सकते हैं, यहाँ पे स्किप करेंगे सीधा सीधे में हम। उसके बाद दिखा रहा है, देखिए फ्रेंड्स कार्ड का डिटेल शो हो रहा है। आप यहाँ से देख सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मेरा maximum six thousand cash withdrawal, top पे पे मेरा ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ट्वेंटी थाउजेंड हो सकता है, online payment twenty thousand, merchant others यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड, इंटरनेशनल ये डोमेस्टिक है सेम, इंटरनेशनल इंटरनेशनल मेरा ऑफ है, ऑन ऑफ आप यहाँ से आप खुद से आपका कार्ड मैनेज कर सकते हैं। आप यहाँ से ऑफ भी कर सकते हैं, ऑन भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यही है कार्ड। और आप पे कार्ड बिल आप यहाँ से कर सकते हैं, कवर यहाँ पे रिवॉर्ड यहाँ पे देख सकते हैं, व्यू पेमेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आपका किसमें डिस्काउंट चल रहा है एप्लीकेशन में, ten percent discount all purchase, entertainment में मोबाइल, ये देखिए Bank of Baroda का कार्ड से आप टेन परसेंट डिस्काउंट कोई भी मोबाइल परचेस करेंगे तो। तो उसके फ्रेंड्स धीरे धीरे आपका ट्रांजैक्शन बढ़ेगा और भी ऑफर आ चल चलाएगा। देखा आपने नॉर्मल कैसे आप कार्ड को यूज कर सकते हैं और कोई भी आपका एप्लीकेशन के थ्रू कोई भी प्रॉब्लम हो कमेंट में बताइएगा, मैं फुल इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। और किसमें मैंने पहले ही दे दिया जो कौन सा कार्ड में कितना चार्जेबल है। फ्रेंड्स वीडियो को थोड़ा सा भी अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बैंकिंग रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन हो कमेंट में बताइए, मैं फुल इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। थैंक यू व्यूअर, जय हिंद।